नमस्कार दोस्तों, बिद्या करियर क्लासिज की आनलाइन सेवा में आपका स्वाल है, आज हम बहुत ही एक important topic देखेंगे, संख्या पद्धादी के अंतरगत आता है, संख्या पद्धादी, यानि नंबर सिस्टम के अंतरगत है, पथा मियन की संख्याओं का योग फल निकाल इस topic पर अक्सक कुछिशन पुछे जाते हैं, कुछ इस तरह से, जैसे अगर पेपर में पुछ लिया गया, पर्थम 15, बिसम संख्याओं का योग फल होगा, बिसम संख्याओं का योग फल होगा, और आपको ऐसे कुछ आपसन दे दिया जाता है, आपसन नमबर 2, 225 और आपसन नमबर 3, 197 और आपसन नमबर 4, 240 इसमें से आपको किसी एक कोटिक करना होता है, तो इस तरह के कुछिशन को करने के लिए हमारा जो बेसिक तरीका है, वो ये है कि जैसे कुछिशन है, पर्थम 15, बिसम संख्याओं का योग फल हो, जैसे कि इसी तरह से हमें कितना तक ले जाना है, जैसे एक, दो, तीन, चार संख्याओं गई, 15 बिसम संख्याओं को ऐसे निकालना है और उनको आपसने जोडना है, अब अगर इस तरह से हम एक एक निकालेंगे और जोडेंगे, तब काफी टाइम लग जाएगा, इसके लिए हम क्य संख्याओं का योगफल बराबर होता है, यन का फॉली स्क्वार, जहां यन बराबर दी गई संख्या, अब इसी तरिक में हम मान को रख देंगे, जो शंख्याओं दी रहेगी, उसका मान रख करके अरहल कर लेंगे, बस जो बिया जाएगो वह यमान रख्याओंगा, उतर ह यह दिया गया 15 कि और हम रख दिए और अगर हो निस्त करेंगे यह देल और करेंगे यह हो जाएगा 225 यानि पर्थम 15 विसम संख्याओं का योगी जो होगा वो 225 होगा तो यह टापिक नहीं पर खताम होता है अगर आप कोई जानका यह अच्छी लगी वीडियो समझने है तो इसको अपने दोस्तों तक पहुंचाएं शेयर करें और हमारे यूटूब चैनल बिद्या करें को स